लिमिट यही आपको देगा इसी तरह सिसका सवाल आता है इसी तरह सौल करने रहेंगे लीट लिमन और यह नहीं गर्णों आपको अंध नहीं देज़ा है इस चीज को आपने आंसे ही रखा लिमेंगे इस तरह सिपने रखा आप देखते चले मैं बिल्कुल इस चीज के अकॉर्डिंग इसको कनवर्ट कर दूँगा और देन वी कें इवैल्यूएट वी कें फाइंड आउट दा आंसर इसके बाद में next यह था कि यहां पर आपको तेकि फर्स्ट अम इसकी n प्लस 1 से start होती है अप्टो 2n तक चला गया यह भी एक काम कर लेते हैं 1 upon n plus 1 1 upon n plus 2 1 upon n plus 3 1 upon n plus n लिख देंगे 2n confuse करने के लिए उसने डबल करके लिखा हुआ है n plus n कर देंगे तो आपको मालूम चलेगा सीरीज 1 से start हुआ और यह अप्टो n तक जा रहा है तो इस तरह से यह चीज मालूम चलगे अच्छा इसके बाद आप लिखोगे limit n tends to infinite summation लगाएंगे और यह सीरीज आप देख रहे है और यह सीरीज आप देख रहे है और यह सीरीज आप देख रहे है तो नेक्स स्टेप हमारा यहाँ पर आ जाता है इसकी बाद सपोज हम यहाँ आ जाते है limit आप इसको लिखते हो, limit n tends to infinite लिखेंगे, summation sign है, r equals to 1 to n है, ठीक है इसमें से 1 by n common निकाल लिजे, 1 plus r by n हाजेगा, 1 plus r by n होगा, right this is the function in this form, right and what about the lower limit, lower limit के लिए formula बताया था आपको, limit n tends to infinite, r by n और यहाँ r की value 1 रखेंगे, यह series 1 से started है, यहाँ पर हमने, summation में जब इसको convert किया, तो r की value 1 लिखेंगे, ठीक है, ठीक है, most, in most of the cases, this value is 0, right, what about the upper limit, upper limit देखिए ऐसा होगा, limit n tends to infinite जाएगा, और r by n, r by n value थी, और उसमें r की value हमारी चले गई, n तक, r की value, r equals to 1 to n तक गया है, तो यहाँ पर n place कर देंगे, और उसकी limit ले ले लेंगे, यह खोदी 1 होगया, n by n is equals to 1, ठीक है, n tends to infinite की limit थी उसमें, but we know that it is request to work, तो आप जो convert करेंगे, यह देखिए, इस तरह से convert होजएगा, this is from lower limit to upper limit, और यह पूरा submission, limit n tends to infinite, यह पूरा part convert होगे है, इसमें, lower limit, upper limit place होगा, 1 by n dx में आ जाएगा, 1 upon 1 plus, 1 by r by n, function जो create कर रहे हैं, उसमें r by n को आप convert कर देते हैं, x में, this is the function of x, right, so this converts like this, r by n की जोगे x लिखने का है, r by n की जोगे x लिखा, right, और दूसरा, 1 by n की जोगे आप dx लिखेंगे, so 1 by n की जोगे dx लिख दिया, ठीक है, यह convert होगया पूरा, और इसको simplify कर देंगे, this is equals to ln of 1 plus x, 1 upon dx upon 1 plus x का integration लिखेंगा, ln of 1 plus x, limit place करेंगे from 0 to 1, so it is equals to ln 2, minus ln 1, ln 1 0 होगा, तो अंसर इसका जाएगा, log 2, log 2 is the simple answer, right. करेंगे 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 ।